मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं दीपक सिंह, व्यवसायिक शिक्षक, महावीर इंटर कॉलेज मलिकपुरा। और जो मैं जैसा कि हम लोग प्रॉमिस किए थे कि इसमें हम लोग पर्यावरण और ग्रामीण विकास को ख़त्म कर लेंगे और उसके बाद फिर Udayamita ka Vikash। Udayamita ka Vikash मतलब डेवलपमेंट ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप। आपके अंदर कैसे एंटरप्रेन्योरशिप मतलब उद्यम को का विकास किया जाए ताकि आप एक नौकरी भी कर सकें या स्वरोजगार कर सकें। आपके अंदर स्किल आ, मतलब कौशल का विकास करना। तो ये चैप्टर है, इसके अंदर आप कौशल का विकास कर लेंगे और ट्रेड हम लोग जुलाई से पढ़ेंगे। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि जून में ये चैप्टर ख़त्म हो जाए, क्योंकि सबके लिए ये कॉमन चैप्टर है, चाहे वो कोई भी ट्रेड हो, ये चैप्टर कॉमन रहता है। तो Udayamita के विकास में हम लोग आएंगे तो कक्षा ग्यारह में देख लेते हैं क्या टॉपिक है हमारे पास। ये आज इंट्रोडक्शन इसका रहेगा। तो कक्षा ग्यारह में देखिए तो आपका रहेगा व्यवसाय में किस तरह से आप उद्यम का बोध करेंगे, उद्यमता के मूल्य क्या हैं, इसकी प्रवृत्तियाँ क्या हैं, क्षमता क्या है, इसका मोटिवेशन क्या है, उद्यम चलाने की क्षमता क्या है, विपणन किसे कहते हैं, विक्रय और विपणन में अंतर होता है, और किसी परियोजना का चाहे वो छोटा सा अगरबत्ती बनाने से लेके थर्मल पावर प्लांट बनाना हो तो उसका आप चयन कैसे करेंगे। ग्यारह में इतना है, बारह में थोड़ा सा अगर आप देखें, शार्ट में अगर हम देखना चाहें तो शार्ट में भी है। तो इसमें शार्ट में अगर आप देखेंगे तो Udayamita ka Vikash है, परियोजना का निर्माण आप कैसे करेंगे और संसाधन कैसे जुटाएंगे, इकाई की स्थापना करने के लिए फर्म का पंजीयन और क्या करेंगे, और उद्यम निर्णय, निर्णय लेना। देखिए मैंने आपको बताया था पिछले वीडियो में भी कि निर्णय लेना एक बहुत बड़ी चीज़ होती है, चाहे वो घरेलू हो या व्यवसाय में हो। प्रबंध का संचालन, मैनेजमेंट यहाँ पर आ गया। उसके बाद बजट और बही खाता, जो कि लोग अक्सर आप देखते होंगे डेबुक इसको कहते हैं, ये लोग नहीं बना पाते हैं दुकान में, लेकिन आप ये जान तो जाइए कम से कम। बाजार प्रबंध की मतलब मार्केटिंग मैनेजमेंट है, ये एमबीए का टॉपिक है। और उसके बाद इंडस्ट्रियल रिलेशनशिप, ये भी एमबीए का टॉपिक है, इस पे लोग पीएचडी भी करते हैं इंडियन इंडस्ट्रियल, इंडस्ट्रियल रिलेशनशिप पे। और कर, कार्यकर्ता प्रबंध, मतलब आप अपने अंदर जो लघु उद्योग लगाएंगे तो दस बारह कर्मचारी रखेंगे तो उनको किस तरह से रखेंगे और कैसे उनकी मजदूरी वगैरह देंगे। और वृद्धि एवं विकास एंड आधुनिकीकरण, ये इसके टॉपिक्स हैं ग्यारह बारह के, बहुत ही आसान है और अगर आप इसे ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको मिल जाएगा। और इसका मैं कंटेंट हमेशा Udayamita ka Vikash, तो उद्यमता में पहला चैप्टर यही है, व्यवसाय में उद्यमता का बोध।
तो उद्यमता का अर्थ वही है कि भारत एक विकासशील देश है और अधिकांश जनसंख्या आपकी गाँव में ही रहती है। हर जगह ये बात आएगी आपको इस पूरी किताब में। और उद्यमता हिंदी शब्द के मूल शब्द उद्यम से बना है। तो उद्यम कभी-कभी पूछता है उद्यम क्या है, तो किसी निश्चित उद्देश्य की पूर्ति के लिए जो आप संसाधन जुटाते हैं, कार्य योजना बनाते हैं, फिर उसको कार्यान्वित करते हैं ताकि लाभ प्राप्त हो सके और उस उद्यम से आपका एक जीविकोपार्जन हो, चाहे वो नौकरी हो या व्यवसाय हो, तो उसे इसी हम अपनाता है तो उसमें जोखिम भी होता है। तो जोखिम की मात्रा व्यवसाय के आकार पे होती है। अगर आप एक चाट का ठेला लगाते हैं तो उसके अंदर छोटा जोखिम होगा, और अगर थर्मल पावर प्लांट लगाते हैं तो उसमें अंदर ज़्यादा जोखिम होगा। तो इसी को सहने वाला व्यक्ति उद्यमी कहलाता है। और जोखिम उठाने की क्षमता को देखिए, यहाँ पर बात आती है, जोखिम उठाने की क्षमता को उद्यमिता कहते हैं। तो उद्यमता आपके स्वभाव, व्यवहार, कार्यदक्षता पर निर्भर करती है और यही आपकी उद्यमता कहलाती है। बहुत अच्छी चीज़ है। और उद्यमता का सर्वश्रेष्ठ विशेषता यह है कि व्यक्ति को रोजगार खोज करने के बजाय स्वावलंबी बनाने के अवसर की खोज करने के लिए प्रेरित करती है। उद्यमता का मतलब यही है और ये हमेशा आपको स्वावलंबी बनने की की तरफ ले जाती है, चाहे आप वो नौकरी से लें या फिर आप अपना कोई रोजगार करें। तो यही इसका अर्थ है। और इसकी विशेषताएँ भी हैं, वही जोखिम उठाना। आप उद्यमता जो है, आप उद्यमता समझ गए कि वो एक उद्यमी का गुण है, तो वो जोखिम उठाने की क्षमता होगी, ज्ञान और अनुभव पर आधारित होगा ये होती है और सभी क्षेत्रों में आपको सफल बनाती है और नए नव परिवर्तन, नई खोज करती है। एक व्यक्तिगत लक्षण नहीं बल्कि ये एक आचरण है और परिवर्तन का परिणाम भी देती है आपको। और उद्यमता एक अर्जित गुण है, स्वाभाविक नहीं है, सबके अंदर उद्यमता नहीं हो सकती। इसको जब आप पढ़ेंगे, करेंगे, तभी आपके समझ में आएगी। और एक पेशेवर क्रिया के रूप में भी है और एक जीवन की एक कला भी है, क्योंकि हर आदमी के अंदर उद्यमता कोई व्यवसाय तो है नहीं, बल्कि यह एक जीवन की जीने की कला है। और व्यवसाय में उद्यमता का महत्व बड़ी आसानी से बात है, अगर आप उद्यमता को समझ रहे हैं तो व्यवसाय में एक उद्यमी के अंदर जोखिम उठाने की क्षमता होनी चाहिए, व्यवहार अच्छा होना चाहिए, वही ना उद्यमता है उसकी। तो व्यवसाय में उद्यमता का मानसिक उद्यम का महत्व होता है। रोजगार के नए नए अवसर आप खोज सकते हैं अगर आपके पास उद्यमता है तो। संतुलित विकास भी आप अपना कर सकते हैं। आत्मनिर्भर समाज को भी आप आत्मनिर्भर बना सकते हैं, आप खुद भी और अपना भी, और पूंजी निर्माण भी आप कर सकते हैं। व्यवसाय में शारीरिक उद्यम का महत्व देखिए, व्यवसाय में शारीरिक, मानसिक और शारीरिक दोनों उद्यम से जुड़े हुए हैं। शारीरिक उद्यम के बिना मानसिक उद्यम बेकार है। मतलब अगर आपके पास शारीरिक उद्यम नहीं है तो मानसिक आप घर में लेट के प्लान बनाने से कुछ होता नहीं है, उसको प्रैक्टिकल भी करना होगा। वेतन भोगी व्यवसाय में अगर आप वेतन भोगी, आप मान लीजिए कहीं नौकरी पा जाते हैं, चाहे एनसीसी करके, चाहे रोज़गार करके, चाहे जिस तरह से प्राइवेट भी, तो आप अगर काम करते हैं तो वहाँ भी आपकी ये उद्यमता काम करती है, क्योंकि आपका मानसिक और शारीरिक दोनों आप रूप से सही रहेंगे तभी आप वेतन भोगी नौकरी कर पाएंगे। स्वरोजगार का अर्थ पूछता है, स्वरोजगार का आशय आर्थिक क्रिया से है, वही व्यक्ति संपन्न करता है और वही उसका स्वामी होता है, तो इसे हम स्वरोजगार कहते हैं। दूसरे शब्दों में स्वरोजगार का मतलब यह है कि कोई व्यक्ति अपने श्रम को ना बेचकर अपना कारोबार स्वयं करता है और अपने पिता द्वारा निर्मित वस्तु को बेचता है या कोई दुकान करता है या कोई लघु उद्योग बनाता है, तो इसे हम स्वरोजगार कहते हैं। इसके गुण भी ये आपको आत्मनिर्भर बना देता है, ये व्यक्ति के व्यवसाय का विस्तार करता है और वैज्ञानिक आविष्कारों का आप नए नए अवसर भी खोज सकते हैं। उद्यमता में सम, समस्याएं क्या आती हैं? अयोग्य अनुचित प्रबंध। अगर आपका आप थोड़ा सा अयोग्यता आपके अंदर है, कोई नशा पानी है और अनुचित आप प्रबंध नहीं कर पा रहे हैं या उस जोखिम की समस्याओं को नहीं समझ पा रहे हैं, आधारभूत सुविधाओं को नहीं समझ पा रहे हैं, कच्चा माल कहाँ से आएगा कहीं नहीं आएगा, और अपने व्यवहार को अगर सही नहीं रख रहे हैं, तो ये आपके उद्यमी बनने में आपको समस्या करेगा, क्योंकि उद्यमता आप विशेषता है और उद्यमी जो है संज्ञा है। तो संज्ञा मतलब आप हैं और उद्यमता आपकी विशेषता है। महिला उद्यमीकरण की समस्याएं क्या है? हमारे गांव में महिलाओं की शिक्षा में बहुत कमी है और जबकि महिला आधी आबादी है हमारी, महिलाओं को बच्चों को पढ़ाने की एक जिम्मेदारी होनी चाहिए, तकनीकी ज्ञान महिलाओं के अंदर होना चाहिए, पूंजी की कमी रहती है महिलाओं के अंदर, तो बाकी सदस्यों को महिलाओं को मदद करनी चाहिए, क्योंकि महिला भी एक अच्छी उद्यम हो उद्यमता हो सकती हैं। इसका उदाहरण लिज्जत पापड़ है जो पूरा महिलाओं द्वारा चलाया जाता है। और उद्यम का के अंतर्गत Udayamita ka Vikash बहुत ही आवश्यक है। Udayamita ka Vikash एक जटिल विचारधारा है और लेकिन इसका विकास ज़रूर करना चाहिए, महिलाओं से भी और आदमी से इसको होना चाहिए। और उद्यमता विकास में सहयोग देने वाले तत्व क्या होते हैं कि आधारभूत सुविधाएं प्रदान करना, प्रशिक्षण करना, नवयुवकों में उद्यमता की पहचान करना कि कौन सा युवक किस तरह का उद्यमी बन सकता है। बैंक और वित्तीय जो है ये आपको सहयोग करते हैं, सरकारी नीतियाँ आपको प्रेरित करती हैं और विभिन्न कौशल आपके अंदर अभिप्रेरण मतलब एक मोटिवेशन होता है जो कि टीचर से भी आपको मिलता है, समाज से भी मिलता है। जोखिम सहने की क्षमता होनी चाहिए। उद्यमता विकास के कार्यक्रम में जो है विकास कार्यक्रम ये अक्सर आप देखे होंगे जिला उद्योग कार्यालय आपके हर उसमें है। इसके अंदर आपको विभिन्न जानकारी मिलती हैं, जैसे शिक्षा प्रशिक्षण देना, व्यावसायिक शिक्षा आप पढ़ रहे हैं तो इसमें भी यही चीज़ है, और सामाजिक रूप से भी आर्थिक तत्व जैसे स्थान, पूंजी, श्रम, कच्चा माल, मंडी, आपको सब जानकारी होनी चाहिए। तो ये सारे कार्यक्रम आप ही के लिए हैं, उद्यमी के लिए।
तो एक व्यक्ति को उद्यमी बनाने बनाने के लिए उद्यमी क्षमताओं को तेज करने के लिए ज़रूरी ज्ञान, सूचना, ये सारी चीज़ें मिलनी चाहिए होनी चाहिए आपके। और इस कार्यक्रम का वही उद्देश्य अगर आप देखें उद्यमिता कार्यक्रम का तो वही उद्देश्य है कि आ, उसे उद्यमियों को पहचान करना और उनको प्रशिक्षित करना, स्वरोजगार की भावना विकसित करना और सही परियोजना का चयन करना, सही उत्पाद का चयन करना, ग्रामीण एवं पिछड़े क्षेत्र में इसको स्थापित करना। और शिक्षा में <clears throat> इसकी, इसका तो और महत्व है, हम खुद ही व्यवसायिक शिक्षा पढ़ा रहे हैं तो इसमें आप आराम से लिख सकते हैं कि आपका उद्यम व्यवहार अगर सही रहेगा तो सही है। उद्यमी की भूमिका, महत्व, आवश्यकता। उद्यमी की मतलब आप ही उद्यमी हैं, कोई दुकान कर रहे हैं तो ये आप एक तरह से समझिए कि समाज के लिए आप काम कर रहे हैं, आर्थिक विकास आपका होगा, उद्योग का कप, आप ही कप्तान रहेंगे, आप उसको डील करेंगे और आप उसके अंदर नई नव परिवर्तन को आप खोजेंगे, आपका कोई कर्मचारी आपको नया आइडिया भी दे सकता है। व्यवसाय के आप एक तरह से पैगंबर कहे जाएँगे कि अगर आप नई चीज़ें बना देते हैं तो आप उसके पैगंबर भी हो सकते हैं। और उद्यमी के गुण अक्सर पूछ लेता है कि उद्यमी के गुण क्या होने चाहिए, तो सीधी सी बात है, आप उसका व्यवहार अच्छा होना चाहिए, सामाजिक रूप से उसकी प्रतिष्ठा होनी चाहिए और परिश्रमी होना चाहिए, जोखिम उठाने वाला होना चाहिए, आत्मविश्वासी होना चाहिए और सफलता के प्रति आशावादी रहना चाहिए। तो इस तरह की भारतीय संस्कृति का अर्थ क्या है, तो भारतीय संस्कृति के निर्माण और विकास में आर्य, द्रविड़, यवन, हूण, शक, तुर्क, मुगल, ये सब जो है मानव जातियाँ, इनका योगदान रहा है। और गांधी जी तो अहिंसा, सहिष्णुता आदि के से पढ़ने से आपको इसका दर्शन होता है। भारतीय संस्कृति में इन सारे लोगों का आपका सहयोग रहा है, यही संस्कृति है हमारी। और प्राचीन रूप से, प्राचीन समय से ये हमें देखने को आ रहा है, थोड़ा बहुत इतिहास में भी इसमें हम पढ़ते हैं। और भारत एक विकासशील राष्ट्र के रूप में है और यहाँ पर कृषि प्रधान देश है चूँकि, और इसकी आय तीस परसेंट तो कृषि से ही प्राप्त होती है, तो इसलिए भारत भारत में इसका जो है बहुत ही अच्छा है कि Udayamita ka Vikash भारत में बहुत अच्छा कहा जाए। यहाँ एक सवाल उठता है कि भारत एक धनी देश है परंतु यहाँ के निवासी निर्धन है। सही बात है, भारत एक धनी देश है। आप अच्छी तरह जानते हैं कि भारत को सोने की चिड़िया इसलिए कहा जाता था क्योंकि यहाँ पर खेत था और काम करने वाले लोग थे और जो हमारा खेत से अनाज उत्पन्न होता था वो सोने की तरह से था, इसलिए हम इसको सोने की चिड़िया कहते थे अंग्रेज। यहाँ की उपजाऊ भूमि थी, विशिष्ट प्रकार की उपजें थी, चाय से लेके आप यहाँ हर चीज़ उपजा सकते थे। यहाँ के ज़मीन में इतना खनिज चीज़ है कि उसको देख के वो इसको सोने की चिड़िया कहते थे। ऐसा नहीं था कि यहाँ बहुत ज़्यादा सोना था, सोना नहीं था, लेकिन यहाँ के जो खनिज विशिष्ट उपजे उपजाऊ भूमि, नदियाँ, वन संपदा, विशाल खनिज पदार्थ और जनसंख्या, जल शक्ति, अणु शक्ति, पशु संपत्ति, ये सब जो है यहाँ की संपत्ति, इसलिए इसको हम धनी देश कहते थे। और निवासी निर्धन ये थे कि इनको इसका उपयोग करने नहीं आता था और उपयोग ना करने के कारण इनके अंदर बेरोजगारी होती थी, तकनीकी ज्ञान नहीं था, शिक्षा का निम्न स्तर था, स्वास्थ्य का निम्न स्तर था। तो इस कारण से भारत जो है हमारा निवासी जो है यहाँ के लोग निर्धन रहते थे। और इसमें एक सवाल पूछता है, उत्पाद का क्या अर्थ होता है? उत्पाद कोई भी चाल बोल बोलचाल की भाषा में विपणन में उत्पाद का अर्थ होता है, जैसे आप दवा बेच रहे हैं, पैरासीटामॉल बेच रहे हैं, तो उसका आप मार्केटिंग करते हैं, तो उसका जब मार्केटिंग करते हैं तो वही आपका उत्पाद है। उत्पाद में बहुत सी चीज़ें हो सकती हैं, आपका पुस्तक हो गया, कॉपी हो गया, बाल पेन, घड़ी, कुर्सी, ये सारी चीज़ें उत्पाद हैं आपकी, तो इनका ये अर्थ है। और विपणन की दृष्टि से एक उत्पाद उन सुविधाओं का पुलिंदा कहा जाता है जो उपभोक्ता की उपलब्धता उपलब्धता की जा रही है। अगर किसी उपभोक्ता को आप कुर्सी, मेज और कॉपी, बाल पेन दे रहे हैं, बेच रहे हैं, तो यही आपका उत्पाद है। और छोटे सवालों में आप देखें तो भारतीय संस्कृति की विशेषताएँ बतलाइए। और देखिए कोई एक आदमी कॉपी भी बेच ही रहा है। और उद्यमता का आशय क्या है, उद्यमता से क्या आप समझते हैं, और Udayamita ka Vikash से क्या आपका अर्थ है। छोटे-छोटे क्वेश्चंस हैं, मैं आपको पेज में दे देता हूँ और इसको भी आप देख लें, इसमें आप पेज से ज़्यादा अच्छा समझेंगे, वीडियो मैं लंबा नहीं करूँगा। और स्वरोजगार के महत्व को समझाइए, स्वरोजगार क्या का अर्थ बताइए, और उद्यम में जोखिम उठाना क्यों आवश्यक होता है। बिना जोखिम का कोई काम नहीं होता है, जोखिम जिसको उठाने की क्षमता रहेगी वही उद्यमी बनेगा और बिना जोखिम के कोई काम नहीं होता है। और उद्यमता में आने वाली दो कठिनाइयों को बताइए, तो वही धार्मिक, सामाजिक, सांस्कृतिक और स्थान विशेष की राजनीतिक परिस्थितियाँ। और जोखिम उठाने से आशय क्या है, ये आपको पाँच लाइन, दस लाइन, दस लाइन का पूछता है, दस लाइन में आप उत्तर दे दीजिए। कभी-कभी दो सवालों को एक साथ मिला देता है तो उसको पूछ देता है, तीन पेज में दे दीजिए। तो भारत में उद्यमता के विकास की गति धीमी क्यों है, तो ये इसके दे देखिए, कोई ब्राह्मण जूते का व्यवसाय कभी नहीं करेगा, चाहे उसे कितना भी लाभ हो, ये भी इसके अंदर है। तो कहीं ना कहीं हमारा मतलब जाति वर्ण व्यवस्था भी जो है इसके आड़े आ जाती है, वरना आज की डेट में तो खैर हर आदमी हर काम कर रहा है।
लेकिन अगर वो इन सबों से थोड़ा ऊपर उठ के काम करे तो हर आदमी हर काम करना शुरू करे तो अंधविश्वास, जैसे अंधविश्वास से बिल्ली रास्ता काट दी, किसी ने छींक दिया, तो ये सब चीज़ें जो है हमारे Udayamita ka Vikash को धीमी करती है। तो ये सब कारण बहुत से हैं। और घर जाते समय खाली बाल्टी नहीं देखना चाहिए, बाहर बाल्टी भर के पानी रखना चाहिए, ये सब अंधविश्वास है। तो इसकी तो बहुत ज़्यादा भारत में अंधविश्वास बहुत ज़्यादा है। तो इसलिए धार्मिक, सामाजिक, सांस्कृतिक अंधविश्वास के कारण हम लोग Udayamita ka Vikash हमारा पीछे है। और आगे इसमें बड़े बड़े छोटे सवाल, वही उद्यमिता की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। और फिर बड़ा सवाल क्या है तो एक सफल उद्यमी के गुण क्या क्या होने चाहिए, दस बारह ठो गुण लिख सकते हैं आप, दो नंबर का तीन सौ नंबर में ज़्यादा लिख सकते हैं कुछ इस पर। आप उद्यमिता के विकास, जोखिम, ये सारी चीज़ों को लिख के आप तीन पेज इसको बना सकते हैं, दस लाइन में भी लिख सकते हैं। तो आज के लिए एक चैप्टर काफ़ी है छात्रों, कक्षा ग्यारह की किताब से ही है ये। और धीरे धीरे हम लोग चाहेंगे तो जून में इसको ख़त्म कर लेंगे। तो Samanaya Aadharik Vishaya हमारा ख़त्म हो जाएगा। बाकी जो इससे संबंधित क्वेश्चन रहेंगे वो अगर क्लास चलेंगे तो क्लास में आप पूछ लेंगे, और वरना ट्रेड जो है हम अपना इलेक्ट्रॉनिक्स जो हमारी रेडियो टीवी ट्रेड है उसमें हम आपको स्किल करेंगे, ताकि आप छोटी मोबाइल की दुकान हुई या आजकल जो कंप्यूटर पे बैठ रहे हैं लोग, उसमें आप अपना काम कर सकते हैं। और टाइपिंग आप साठ दिन में सीख लेंगे, साठ दिन में ट्रिपल सी सीख लेंगे। ये सब चीज़ें अगर आपके हाथ में आ जाएँ तो रोज़ आप हज़ार रुपये कमाना शुरू कर देंगे और आराम से इलेक्ट्रॉनिक जानते रहेंगे। तो एलईडी बल्ब जो है आप, आजकल तो एलईडी बल्ब फ्यूज़ हो जाता है तो उसको बनाने का लोग पचास रुपया ले लेते हैं, जबकि मैं आपको ट्रेड में बताऊंगा कि पाँच रुपये में क्या एक रांगा से सिर्फ शॉर्ट कर देने से एक एलईडी को एलईडी ठीक हो जाती है, एक डायोड बदल देने से एक रुपये का एलईडी ठीक हो जाती है, और उसके लिए पचास रुपया आप लोग देते ही हैं। कहीं भी आपकी एलईडी बल्ब फ्यूज़ हो जाता है तो बेकार नहीं होता है। तो ये चीज़ें मैं ट्रेड में बताऊंगा आपको। तो मेनी मेनी thanks, video को लंबा ना करते हुए, और आप लोग इसे पढ़ें ज़रूर, कम से कम सुन लें। ये विषय आपके लिए हमेशा कहीं भी, चाहे वो आप किसी विषय से किसी ट्रेड से पढ़ते रहें, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ से ही पढ़ते रहें, तो ये आपके काम आएगा। Udayamita ka Vikash निश्चित रूप से काम आएगा। कहीं आप नौकरी भी करेंगे तो इसके सारे कंटेंट वही हैं जो एमबीए और इंजीनियरिंग में है, मैं बार-बार आपको दोहरा रहा हूँ। और जुलाई में आप आएँ, प्रोविजनल एडमिशन भी होगा जिस तरह से, अगर मार्कशीट नहीं रहेगी तो आधार से आपका एडमिशन हो जाएगा, और जो भी फीस होगी कॉलेज की निर्धारित करेगा वो फीस आप जमा कर लेंगे। और उसके बाद ये ऑफलाइन वीडियो आपको मिल ही जा रहा है, इससे आप पढ़ते रहेंगे। और जब क्लास चलना होगा तो बिल्कुल आएंगे आप। तो इसमें जो आपको डाउट होगा, जो क्वेश्चन होगा, मैं तो पढ़ाऊँगा पूरा, जहाँ आपको समस्या आएगी आप पूछ सकते हैं।
मेनी मेनी thanks again. ये कक्षा बारह का है, इसमें भी चार चैप्टर इधर हैं, चार चैप्टर इधर हैं, तो आठ चैप्टर आपके हैं। और इसको आप पूरा पढ़ लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि ये आपके लिए जीवन पर्यंत काम आएगा और कोई भी पूछेगा तो आप इसको आराम से बता सकते हैं। और कोई भी दुकान करें चाहे नौकरी करें, इसका हर टॉपिक आपके काम आएगा। Many many thanks again.